दोस्तों चतुर बीरबल में आज की कहानी है अकबर के पाँच परसन बादशा अकबर अपने दर्बारियों से हमेशा तरहत्रा के प्रश्न पूछ कर उनकी बुद्धिमत्ता की परीक्षा लिया करते थे दर्बारी भी उन प्रशनों का उत्तर देने का प्रयास किया करते थे ताकि वे अकबर के समक्ष अपनी बुद्धिमत्ता का लोहा मनवा सके और साथ ही बीरबल को नीचा दिखा सके लेकिन हर बार बीरबल अपने श्रेष्ट उत्तर से अकबर का दिल जीत लिया करता था इस कहानी में बादशा अकबर दर्बारियों से पांच प्रश्न पूछते हैं वे प्रश्न क्या थे, दर्बारी उनका क्या उत्तर देते हैं क्या वे बादशा को अपने उत्तरों से संतुष्ट कर पाते हैं। जानने के लिए सुनिए अबबर बीरबल का ये किस्सा। बादशा अबबर दर्बार में पधारे, दर्बारी भी मौजूद थे। इसी बीच बादशा के ध्यान में पाँच प्रशन आये। उन्होंने दर्बारियों से वे प्रशन पूछे, बीरबल उस समय दर्बार में मौजूद ना था। वे पाँच प्रशन इस प्रकार थे। फूल किसका अच्छा? बूद किसका अच्छा? मिठास किसकी अच्छी? पत्ता किसका अच्छा? राजा कौन सा अच्छा? बादशाह के इन सवालों को सुनकर दर्बारियों में मतभेद उत्पन्न हो गया किसी ने गुलाब को अच्छा बताया तो किसी ने कमल को इसी तरह दूद के लिए भी किसी ने गाय तो किसी ने भैंस और बकरी आदी के दूदों को अच्छा बतलाया पत्ते में किसी ने केले के पत्तों, तो किसी ने नीम के पत्तों को गुनकारी बतलाया। राजा कौन सा अच्छा है? इस प्रश्न के उत्तर में चापलूस दर्बारी एकमत थे, सब एक स्वर में बोले, बादशा अकबर सबसे अच्छे। अकबर उनकी स्वामिभक्ती पर खुश हुए, किन्तु अपने प्रश्नों का यतोचित पुत्तर न पाने से उन्हें संतोश न हुआ, वे बीरबल की प्रतीक्षा में थे, क्योंकि जानते थे कि प्रश्नों का सही उत्तर दे सकने में वही समर्ध है। तभी बीरबल आप और अकबर के बगल में अपने स्थान पर बैठ गया, अकबर ने बीरबल से वही प्रश्न पूछे, बीरबल ने जो उत्तर दिये, वह इस प्रकार थे। पहला उत्तर फूल कपास का अच्छा होता है, जिससे सारी दुन्या का पड़दा रहता है, क्योंकि उसी के फूल से कपड़े बनते हैं। दूसरा उत्तर दूध मा का अच्छा होता है, उससे शरीर का विकास होता है। तीसरा उत्तर मिठासवानी, जीब की अच्छी होती है। चौथा उत्तर पत्ता पान का अच्छा है, जिससे देने से शत्रू भी मित्र जैसा व्यवहार करता है। पाच्छवा उत्तर राजाओं में इंद्र श्रेष्ठ है, क्योंकि उनी की आग्या से वर्षा होती है, जिससे संसार में क्रिशी कर्व होता है और समस्त प्रानियों का पालन पोशन होता है। बादशा अकबर बीरबल के उत्तर सुनकर संतुष्ठ हो गए। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको ये अकबर के पाँच प्रश्न तहानी पसंद आई होगी। आप इसे लाइक और कमेंट्स कर सकते हैं। और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। मज़ेदार अकबर बीरबल की कहाने सुनने के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंस यू सो मच।